तो दोस्तों, आज हम आपके लिए आटे और दाल से बनने वाली ऐसी सुपर टेस्टी और सुपर हेल्दी रेसिपी लेकर आए हैं, जिसे तो बच्चे भी घर पर बना लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें लेना है आधा कप तुअर की दाल। चाहे तो आप मिक्स दाल भी ले सकते हैं और इसमें पानी डालकर इसे अच्छे से भिगा लेना है। जैसे ये भीग जाएगी, हमें इसे कुकर के अंदर डालना है और जितनी हमने दाल ली है ना, उसके डबल हमें पानी डालना है। दोस्तों, आज हम बहुत ही जल्दी बनने वाली बहुत ही tasty रेसिपी बना रहे हैं और ये बैचलर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो है। तो मैंने इसमें डाला है वन थर्ड कप मूंगफली के दाने। इसमें बहुत अच्छा बाइट आता है, बहुत अच्छी रेसिपी लगती है। दो मैंने टमाटर डाले हैं बारीक काट कर। तीन से चार हमें हरी मिर्च डालना है। थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। साथ ही दोस्तों कुछ हम मसाले भी इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, लगभग वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून हमने डाला है धनिया पाउडर। साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच हमने तेल डाला है। दोस्तों ये सारी चीज़ें हम दाल बनाते वक्त डालते हैं, लेकिन मैंने सारी चीज़ें कुकर में ही डाल दी है, जिससे दाल जल्दी बनेगी और आपके समय की भी बचत होगी। चलिए इसका ढक्कन लगाते हैं और चार वीज़ल आने तक इसे पकाते हैं। जब तक ये पक रही है हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो बोल में हमें लेना है डेढ़ कप गेहूं का आटा। दोस्तों ये वही आटा है जिससे हम चपाती बनाते हैं और आज हम बना रहे हैं गुजरात की सबसे पॉपुलर रेसिपी जिसे हम कहते हैं dal dhokli. तो आज हम dal dhokli बना रहे हैं लेकिन मेरे स्टाइल में। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसमें एक चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर और साथ ही थोड़ी सी हल्दी भी डालेंगे। और दोस्तों यहाँ पर ना हमने आधा टीस्पून कसूरी मेथी डाली है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी डालेंगे हम, सॉरी, नमक हमारे स्वाद अनुसार। आधा चम्मच हमने डाला है garam masala पाउडर, लगभग दो से तीन चुटकी हमें हींग डालना है और दो टेबल स्पून हमें तेल डालना है। तेल डालने से ये जो आटा है इसमें काफ़ी खस्तापन आता है और इसे ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगी, मतलब जो ढोकरी है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अब इसमें हमें पानी डालकर इसका हमें आटा लगाना है, लेकिन ध्यान रहे ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और इसे ढककर हमें पाँच से सात मिनट का रेस्ट देना है। तब तक हम दाल को देख लेते हैं। तो जैसे ही प्रेशर डाउन होगा ये देखिए, जो दाल है वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुकी है, क्योंकि दाल अच्छे से भीगी हुई थी तो ये पकने के लिए ज़्यादा समय नहीं लेगी और बहुत अच्छी खुशबू आती है। लेकिन दोस्तों, हमें एक विस्क ले लेना है और इसे अच्छे से मैश करना है। दाल जो है ना, उसे अच्छे से मैश करना है ताकि जो हमारी dal dhokli है ना, वो बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो। लेकिन जो मूंगफली है ना दोस्तों, वो मैश नहीं होते हैं। अब दोस्तों, हमें जो दाल हमने उबाली है ना, उसे कढ़ाई के अंदर डाल देना है, क्योंकि हमें इसमें पानी भी डालना है तो हमें एक बड़ी कढ़ाई में डालना है और दो ग्लास पानी डालना है। अब दोस्तों, जो हमने आटा लगा कर रखा था ना, उसने रेस्ट कर लिया है। अब जो dal dhokli होती है ना, उसमें रोटी बेल कर उसे कट करके डाला जाता है। लेकिन दोस्तों, आज हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, बस हमें आटा ले लेना है और एक साफ या फिर किचन वाली कैंची ले लेनी है। एक नाइफ़ की सहायता से हमें इसके छोटे-छोटे स्ट्रिप्स काटने हैं, जिससे हमारे समय की भी बचत होगी, काम भी जल्दी हो जाएगा और आपको रोटी बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, इसके जो स्ट्रिप्स हैं ना, वो कितनी सुंदर दिखते हैं, इसमें बिल्कुल नया डिज़ाइन आएगा और आपकी जो authentic recipe है ना, उसे कुछ नया लुक मिलेगा। ये रेसिपी जो बच्चे अपने घर से दूर रहते हैं, जो हॉस्टल में रहते हैं ना, उनके बड़े ही काम आती है। तो मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि जो बच्चे हॉस्टल में हैं या जो बैचलर्स हैं, उनके लिए कोई रेसिपी बताइए। तो इनके लिए ये बहुत ही काम की रेसिपी है, तो इसे आप ज़रूर अपने घर पर बनाइए। मतलब जो बच्चे दूर रहते हैं वो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी और हेल्दी बनती है। तो इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए दाल के साथ पकाना है। जैसे जैसे ये पकेगी, दाल थोड़ी गाढ़ी होने लगेगी। लेकिन अगर आपको लगे दाल गाढ़ी हो रही है तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। और मैंने दोस्तों जो आटा लगाया था ना, वो थोड़ा ज़्यादा था, क्योंकि मुझे मसाला पराठा भी बहुत अच्छा लगता है। तो आपको पूरा आटा इसमें नहीं डालना है। और पानी डालकर दोस्तों अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें टेस्ट बढ़ाने के लिए या फिर वो गुजराती वाला टच देने के लिए हम इसमें थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे, जिससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच गुड़ डाला है और एक नींबू का रस डाला है। दोस्तों अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो आप गुड़ को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नींबू का रस ज़रूर डालिएगा, जिससे खट्टापन इसमें बहुत शानदार लगता है। दोस्तों इसे उबलने देते हैं और इसके लिए एक तड़का बनाते हैं। तो तड़का बनाने के लिए दोस्तों आपको लेना है देसी घी। जी हाँ, देसी घी का तड़का बहुत शानदार लगता है। तो मैंने दो टेबल स्पून घी लिया है। इसमें एक चम्मच हमें राई, आधा चम्मच जीरा, थोड़े से लहसुन की कलियां बारीक काट कर डालना है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी डालेंगे हींग और इसमें डालेंगे हम लाल सूखी मिर्च। तो मैंने तीन से चार सूखी मिर्च ली है और साथ ही कुछ पत्ते करी लीव्स के डालेंगे। और इस देसी घी के तड़के को हमें दाल के ऊपर डालना है। दोस्तों, आप सोच सकते हैं कि आज की रेसिपी कितनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। ये देखिए दोस्तों, अब ये जो तड़का है ना, हमारे रेसिपी को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाएगा। अब इसके ऊपर हरा धनिया डालना है और इस रेसिपी को परोसना है। दोस्तों, अब जो अंदर के आटे की जो स्ट्रिप्स है ना, वो अच्छे से पक चुके हैं क्योंकि ये पंद्रह मिनट तक पके थे। तो अब हमें गैस की फ्लेम बंद करके इसे गर्मा गर्म परोसना है और इसे आपके मन चाहे चटनी, सैलेड या फिर पापड़ के साथ इसे खाना है। बहुत tasty रेसिपी है और गर्मियों के लिए ना ये शानदार रेसिपी है। वन पॉट मील कह सकते हैं जो बहुत हेल्दी होती है। अब इसके ऊपर आपको देसी घी डालना है और इसे गर्मा गर्म खाना है। बहुत अच्छी रेसिपी है और आज की ये नई रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।